साथियों, हमारे ब्यहवार में, हमारे संसादनों में, हमारे सादनों में, हमारे इंफ्रास्टेक्टर में, आधुनिक ताका इस अमुरुतकार का प्रमुक्ष नक्ष है और साथियों जब हम इंफरस्टेक्टर की बात करते हैं तो अधिकतर लोगों के मन में पहली तस्वीर सडकों या फ्लाइ ओवर की हो जाती है लेकिन आधुनिक होते भारत में इंफरस्टेक्टर का विस्तार उससे भी बहुत बड़ा है उसके बहुत पहलू है आज भारत सोचल इंफ्रसक्चर ट्रांसपोर्ड इंफ्रसक्चर डिजिटल इंफ्रसक्चर के साथ ही कल्चल इंफ्रसक्चर पर भी उतनी ही तेजी से काम कर रहा है मैं आपको सोचल इंट्वासेक्टर का उधार देता हूँ आज देश में एम्स की संग्या पहले के मुकाबले तीन गुना हो चुकी है मेडिकल कॉलेजों की संग्या में भी 50% की बुर्ग्दी हुई है यह दिखाता है कि भारत आज अपने नागरिकों के स्वात को बैतर बनाने के लिए उन्हें मेडिकल की आधुनिक सुविधाय पहुचाने के लिए किस तरह काम कर रहा है आज देश में नई आईटी टिपल आईटी वेग्यानिक सांस्ताओं का आधुनिक नेटवर्क लगातार विस्तार किया जा रहा है तैयार किया जा रहा है बीते तीन वर्सों साड़े छे करोड से जादा ग्रामिन घरों को पाइप से पानी की सप्लाई सुनिश्चित की गई है आध देश के हर जीले में 75 अमरित सरोवर बनाने का महा अभियान भी चल रहा है भारत का ये सोशल इंफ्रसक्टर सामाजिक न्याय को और सम्रुद्द कर रहा है साथियों ट्रांस्पोर्ट इंफ्रसक्टर के भी कास्पोर आज भारत जितना काम कर रहा है उतना पहले कभी नहीं हुआ आज एक तरफ देश भर में ग्रामीन सर्कोर का निर्मान हो रहा है तो वही रिकॉर्ड संख्या में आदुनिक एक्सप्रेस में बनाए जा रहा है आज देश में तेजी से रेल्वे का इलेक्रिफिकेशन हो रहा है तो उतने ही तेजी से अलग-अलग शहरों में मैट्रों का भी विस्तार हो रहा है आज देश में अन्यों को नए एरपोर्ट बनाए जा रहा है तो वाटर वे की संख्या में भी अबुत्पुरों वृद्धी की जा रहा है डिजीटल इंफ्रसेक्टर के निर्माद में तो भारत आज पूरे विश्व के अगरणी देशों में अपनी जगा बना चुका है डेड़ लाज से जदा पंचायतों तक अप्टिकल फाइबर पहुंचाना हो डिजीटल पेमेंट के नए रिकॉर्ड हो भारत की डिजीटल प्रगेती की चर्चा पुरी दुनिया में हो रही है भाई और बहनों इंफ्रसेक्टर के इंकारियों के बीच भारत में कल्चिरल इंफ्रसेक्टर पर जो काम किया गया है उसकी उतनी चर्चा नहीं हो पाई है प्रसाद स्कीम के तहट देश के अने को तिर्थ सलो का पुनरवधार किया जा रहा है काशी, केदारनाथ, सोमनाथ से लेकर करतारपुर साथ कोरिडर तक के लिए जो कारिय हुआ है वो अभुत्पुरवा है और साथियों, जब हम कल्चरल इंफ्रसेक्टर की बात करते हैं तो उसका मतलब सिर्व आस्ता की जगों से जुड़ा इंफ्रसेक्टर ही नहीं है इंफ्रसेक्टर जो हमारे इतियास से जुड़ा हुआ हो जो हमारे राष्ट नायक और राष्ट नायकाओं से जुड़ा हुआ हो जो हमारी विरास्त से जुड़ा हो उसका भी उतना ही तत्परता से निर्माण किया जा रहा है सरदार पटेल की स्टेचि आफ यूनिटी हो या फिर आदी स्वासी स्वतंतरता सेनारियों को समर्पित मुजियम PM मुजियम हो या फिर बाबा साब आमबेड कर मेमोरियल नेशनल वार मेमोरियल हो या फिर नेशनल पुलिस मेमोरियल ये कल्टरल इंफ्रोसेक्टर के उदाहरण है ये परिभाशित करते हैं कि एक राष्ट के तौर पर हमारी संस्कृति क्या है हमारे मुल्य क्या है और कैसे हमीने सहज रहे है एक आकांची भारत, सोशल इंफ्रसेक्टर, ट्रांस्पर्ड इंफ्रसेक्टर, डिजिटल इंफ्रसेक्टर के साथ ही cultural infrastructure को गती देते हुए तेज प्रगदी कर सकता है मुझे खुशी है कि आज करतब पत के रुप में देश को cultural infrastructure का एक और बहतरी नुदारण मिल रहा है architecture से लेकर गए आदर्शों तक आपको यहाँ भार की संस्कृति के दर्शन भी होगे और बहुत कुछ सिखने को भी मिलेगा मैं देश के हर नागरी कावान करता हूँ आप सभी को आमंतन देता हूँ आईए इस नव निर्मित करतब यपत को आकर देखिए इस निर्मान में आपको बविश्य का भारत नजर आएगा यहाँ की उर्जा आपको हमारे विराट राष्ट के लिए एक नया विजन देगी एक नया विश्वास देगी